सभी विद्यार्थियों का और मित्रों का मेरे YouTube channel Sujas academy Alwar पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पिछली जो वीडियो हमने बनाई थी उसमें हमने चंबल नदी को प्रमुख रूप से पढ़ा था। इस वीडियो में हम जो पढ़ने वाले हैं वो है चंबल की सहायक नदियाँ। ठीक है, तो चंबल की सहायक नदियाँ वैसे मैंने पिछली वीडियो में भी बता दी थी, लेकिन इस वीडियो में मैं एक ट्रिक के माध्यम से आपको ये नदियाँ बता रहा हूँ। तो चंबल की सहायक नदियों को याद करने के लिए आप एक ट्रिक यूज कर सकते हैं। वो ट्रिक है कि आप पानी में आलू बनाकर बता दो। क्या ट्रिक है दोस्तों? कि आप पानी में क्या बना के दिखा दो, आलू बनाकर दिखा दो या बता दो। ठीक है, आप पानी में आलू बनाकर बता दो, ये ट्रिक है आपकी। तो इस ट्रिक से कैसे आप नदियों को याद करोगे? तो आ, आ से हो जाती है दोस्तों आहू नदी, जो आपके चंबल की सहायक नदियों में से एक है। पा से परवन, पा से पार्वती, नी से निवाज हो जाती है। ठीक है, निवाज या नीमज, ठीक है, ये एक परवन की सहायक है। मैं से मेज हो जाती है दोस्तों। फिर आलू से आलनिया, ठीक है, आलनिया एक छोटी नदी है जो इसकी सहायक है। बना से बनास नदी हो जाती है। क से कर से कालीसिंध हो जाती है, कुराल भी हो जाती है। ठीक है, कालीसिंध और कुराल ये क से आएंगे दोनों नदियाँ। ठीक है, ब से ब्राह्मणी नदी हो जाती है। ठीक है, तो ये इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं चंबल नदी की। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि यदि आपसे प्रश्न इस तरह करता है कि चंबल की सहायक नदियां नहीं हैं, ठीक है, इस तरह से प्रश्न अगर आपका आता है तो वहाँ पे आपको ये ट्रिक यूज में आती है। सामान्यतः आप ट्रिकों को कम से कम याद रखें तो बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि अगर हम ट्रिक एक माला की तरह होती है, मैं आपको समझा देता हूँ कि जैसे माला होती है ना, माला में जो धागा जो होता है उसका बड़ा रोल होता है। तो ट्रिक एक धागे के समान है माला में। तो जो मनके होते हैं वो मनके इस धागे के थ्रू जो है रुके हुए होते हैं। अगर मान लीजिए आप ये ट्रिक भूल जाते हैं या इसमें थोड़ा सा बदलाव, जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग में बोला था कि आप आ, पानी में आलू बनाकर बता दो, तो मैंने बोला था इसको आलू बनाकर दिखा दो। ठीक है, तो बता से अगर दिखा हो गया तो पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा इसमें। ठीक है, तो ट्रिक को आपको कम से कम याद रखना है। अगर आप बिल्कुल याद नहीं कर पाते उस कंडीशन में ट्रिक को आपको पढ़ना है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि जब बता ही रहे हैं गुरुजी कि भाई आपको पढ़ना नहीं है फिर बता क्यों रहे हैं, तो इसलिए बता रहा हूँ। ठीक है, तो चंबल की सहायक नदी मैंने आपको बताई कि आप पानी में आलू बनाकर बता दो। आ से आहू, पा से परवन हो जाती है, पा से पार्वती हो जाती है, नीचे निवाज हो जाती है, नीचे मेज हो जाती है, आलू से आलनिया हो जाती है, बनास बनास से बनास हो जाती है, और का से कालीसिंध, का से कुराल भी हो जाती है। ठीक है, और बा से ब्राह्मणी नदी हो जाती है। कोई दिक्कत यहाँ तक आपको मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं होगी। अब हम सबसे पहले जो नदी पढ़ने वाले हैं वो है दोस्तों कालीसिंध।
तो दोस्तों काली सिंध में हम क्या पढ़ेंगे, एक बार देखते हैं। काली सिंध को नक्शे पे समझते हैं कि किस तरह वो बहती है, कहाँ से आती है, राजस्थान में कहाँ से प्रवेश करती है, कितने किलोमीटर बहती है, ठीक है, और कौन-कौन सी नदियों को अपने साथ समेटे हुए है। तो इस नक्शे में दोस्तों आप ढंग से देखिए काली सिंध नदी को। ये काली सिंध दोस्तों ये मध्य प्रदेश वाला हिस्सा है जो नीचे आपको दिख रहा है ना, तो मध्य प्रदेश में निकलती है ये, ठीक है। और मध्य प्रदेश में कहाँ से निकलती है, तो मध्य प्रदेश में निकलती है दोस्तों बागली गांव की पहाड़ियाँ, जो कहाँ पे हैं, देवास में, मध्य प्रदेश, ठीक है। देवास जो जिला है वहाँ पे मध्य प्रदेश में बागली गांव की पहाड़ियों से निकलती है। कौन सी नदी दोस्तों, काली सिंध, ठीक है। यहाँ से निकलेगी और फिर स्टार्ट होगी राजस्थान की तरफ। राजस्थान में ये बिंदा एक गांव है झालावाड़ में। कौन सा गांव है, बिंदा गांव, झालावाड़। यहाँ से राजस्थान में एंटर करती है। यहाँ से एंटर करने के बाद दोस्तों ये सीधे जाती है गागरोन फोर्ट, जो गागरोन फोर्ट आज बना हुआ है वहाँ पे जाती है। और गागरोन फोर्ट के पास इसमें एक नदी मिलती है जिसका नाम है दोस्तों आहू, ठीक है। तो आहू नदी इसमें कहाँ मिलती है, गागरोन के किले में, गागरोन किले के पास, ठीक है। तो आहू नदी वहाँ पे मिल जाती है। तो ये दोनों नदियाँ कहाँ मिलती हैं, काली सिंध और आहू, गागरोन किले पर, ठीक है, गागरोन में। उसके बाद ये आगे चलती है, आगे चल के दोस्तों ये बारह जिले में प्रवेश करती है, ठीक है। जब बारह जिले में प्रवेश करती है तो एक नदी और आ रही है इधर से, मध्य प्रदेश की तरफ से, जिसका नाम है परवन, ठीक है। ये परवन आ रही है, परवन इसमें पलायता गांव है बारह में, और यहाँ पे ये परवन काली सिंध में ही मिल जाती है। काली सिंध में परवन मिलेगी, फिर काली सिंध आगे चलेगी और आगे चलने के बाद ये कोटा में एंटर करेगी। कोटा में एंटर करने के बाद दोस्तों नानेरा एक जगह है, ठीक है, मैंने आपको पहले भी बताया इसको, नानेरा जहां परशुराम जी ने तपस्या की थी, वहां पर यह नदी चंबल नदी में मिल जाती है। यानी कि काली सिंध जो है अंतिम रूप से अपना जल कहाँ गिराती है, चंबल में, चंबल यमुना में, और यमुना कहाँ पे, बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। इस प्रकार से ये बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र की नदी है। तो दोबारा देख लीजिए काली सिंध को, बागली गांव की पहाड़ी देवास मध्य प्रदेश से निकलती है, उसके बाद बिंदा गांव से राजस्थान में एंटर करेगी और गागरोन में जाकर के इसमें आहू मिल जाएगी। उसके बाद आगे चलेगी तो परवन नदी इसमें पलायता गांव बारह में मिल जाएगी, फिर बारह से निकलने के बाद कोटा में जाएगी और कोटा में नानेरा में चंबल में गिर जाएगी। 2014 में इस काली सिंध नदी पर झालावाड़ में, ठीक है, झालावाड़ में जो काली सिंध नदी है इस पर काली सिंध थर्मल पावर स्टेशन स्थापित किया गया। कब किया गया? 2014 में, ठीक है। काली सिंध थर्मल पावर स्टेशन कहाँ पे स्थापित किया गया है? झालावाड़।
झालावाड़। ओके, तो एक बार दोबारा दोहरा लीजिए। कालीसिंध बागली गांव की पहाड़ी देवास मध्य प्रदेश से निकली, राजस्थान में बिंदा गांव झालावाड़ से प्रवेश पाया, राजस्थान के तीन जिलों में बहती है, बारां, झालावाड़ और कोटा, ठीक है। और इन तीन जिलों के बहने के बाद चंबल में गिर जाती है। तो इसकी सहायक नदियां कौन कौन सी हैं वो देख लीजिए। आहू है, परवन है, परवन की एक सहायक नदी निवाज है, इसके अलावा चौली और उजाड़ ये प्रमुख इसकी सहायक नदियां हैं। चौली परियोजना या परियोजना छोटी परियोजनाओं में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सारी नदियां जो हैं किसमें गिरती हैं? कालीसिंध में। आहू, परवन, निवाज, चौली और उजाड़, ठीक है। तो ये इसकी सहायक नदियां हो जाती हैं। अगर कालीसिंध की लंबाई आपसे पूछता है तो 145 किलोमीटर बहती है दोस्तों राजस्थान में ये। तो राजस्थान में इसकी लंबाई क्या है कालीसिंध नदी की? 145 किलोमीटर। क्लियर है दोस्तों? दोस्तों नेक्स्ट जो हम टॉपिक पढ़ेंगे इसके बाद वो पढ़ेंगे हम परवन नदी के बारे में, क्योंकि कालीसिंध में की सहायक नदी है परवन, तो हमें यह पढ़ाने में इसको थोड़ी सी आसानी रहेगी। तो यदि हम परवन नदी की दोस्तों बात करें तो परवन नदी जो है ये भी विंध्याचल से ही निकलती है, दो धाराओं के रूप में निकलती है दोस्तों ये। एक धारा है घोड़ा पछाड़ नदी की और दूसरी धारा है अजनार नदी की, यानी कि दो नदियां हैं अजनार और घोड़ा पछाड़। जब ये दोनों नदियां मिल जाती हैं तो दोनों नदियों को मिलाकर के क्या नाम दिया जाता है? परवन। और ये राजस्थान में एंटर करती है कहाँ से? खारीबोर गांव है एक मनोहर थाना झालावाड़ में, आप केवल इतना ही याद रख लीजिए, मनोहर थाना क्षेत्र झालावाड़, ठीक है। तो यहाँ पे गांव कौन सा है? खारीबोर गांव, यहाँ से एंटर करेगी, ठीक है। कहाँ पे? झालावाड़ में एंटर करेगी। और झालावाड़ में एंटर करने के बाद ये सीधे एंटर करेगी किसमें? आपके बारां में, ठीक है, बारां में जाएगी। और बारां में मैंने आपको बताया था कि जो पलायता गांव है उस पलायता गांव में ये किसमें मिल जाती है दोस्तों? कालीसिंध जो आ रही है इस कालीसिंध में मिल जाती है। और फिर कालीसिंध कहाँ चली जाती है? चंबल में, ठीक है। तो पलायता गांव बारां में जो परवन नदी है ये किस में मिल जाती है दोस्तों? कालीसिंध नदी में मिल जाती है। तो यहाँ ध्यान रखें कि इस परवन नदी में कुछ सहायक नदियाँ भी इसकी मिलती हैं, जिनमें प्रमुख हैं निवाज या नेवज या निमाज, इसके अलावा धार और छापी, ये इसकी कुछ प्रमुख नदियां हैं। छापी नदी इसमें बारां में मिलती है दोस्तों, छापी परियोजना भी है इस पर, ठीक है। और एक शेरगढ़ एक अभ्यारण्य है बारां में, ये शेरगढ़ अभ्यारण्य दोस्तों इसी परवन नदी पर बना हुआ है। तो हमने क्या जाना कि जो परवन नदी है विंध्याचल से ही निकलती है मध्य प्रदेश से, ठीक है। और राजस्थान में खारीबोर गांव कहाँ पे ये? मनोहर थाना क्षेत्र जो है कहाँ पे? झालावाड़, यहाँ से एंटर करेगी राजस्थान में। अच्छा, कई बार ये पूछता है कि परवन नदी कौन कौन सी नदियों की संयुक्त धारा है, तो आप ये भी ध्यान रखना कौन कौन सी नदियाँ, अजनार और घोड़ा पछाड़ नदियों की संयुक्त धारा है ये, ठीक है। ये दोनों मिलती हैं तब जाके परवन बनती है। और ये किस पे की सहायक नदी है? चंबल की भी है और कालीसिंध की। पहले कालीसिंध की फिर चंबल की, समझ गए बात आप? क्योंकि कालीसिंध में मिल रही है पलायता में, ठीक है। इसकी कौन कौन सी सहायक हैं? तो इसकी सहायक है निवाज या निमाज, इसके अलावा धार या और छापी।
अच्छा, ये पूछे परवन नदी पर कौन सा अभ्यारण्य, पर, परवन नदी कौन से अभ्यारण्य से गुजरती है, तो कौन सा अभ्यारण्य है दोस्तों? शेरगढ़ अभ्यारण्य, जिससे ये गुजरती है। क्लियर है दोस्तों? चलिए नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे पार्वती नदी को। तो अब दोस्तों हम देखते हैं पार्वती नदी को। पार्वती जो नदी है ये आपके मध्य प्रदेश से ही निकलती है, और मध्य प्रदेश में कहाँ से निकल रही है दोस्तों? ये सीहोर क्षेत्र से, ठीक है। विंध्याचल पर्वतीय है यहाँ पे भी, जो अरावली की सॉरी चंबल की जो सहायक हैं वो ज़्यादातर नदियाँ विंध्याचल से ही निकलती हैं, ठीक है। तो पार्वती नदी जो है ये निकलती है कहाँ से? सीहोर क्षेत्र मध्य प्रदेश से निकलती है, फिर राजस्थान में एंटर करेगी। राजस्थान में छतरपुरा गांव से एंटर करती है दोस्तों, और ये छतरपुरा गांव कहाँ है? बारां डिस्ट्रिक्ट में। और ये करियाहट एक फेमस जगह है, करियाहट, ठीक है, ये डा लिख दिया मैंने, करियाहट एक फेमस जगह है यहाँ पे। तो उस करियाहट के पास है ये गांव छतरपुरा गांव, यहाँ से एंटर करेगी बारां में, और फिर बारां डिस्ट्रिक्ट में बहती हुई दोस्तों ये कोटा में चली जाएगी, ठीक है। कोटा में ये बहती हुई पालिया एक गांव पड़ता है दोस्तों, ये सीमावर्ती क्षेत्र है कोटा और सवाई माधोपुर का, ठीक है। कोटा और सवाई माधोपुर के सीमावर्ती क्षेत्र, जहाँ पे कौन सा गांव पड़ता है? पालिया गांव, ठीक है। कोटा और सवाई माधोपुर दोनों ही आपको बुक्स में मिल सकते हैं और ऑप्शन में भी मिल सकते हैं, ध्यान रखना। वैसे गांव कोटा में पड़ता है। तो यहाँ से ये प्रवेश करेगी किसमें? चंबल नदी में, यानी कि चंबल में विलय हो जाएगी। कौन सी नदी दोस्तों? पार्वती नदी। ध्यान रखना, पार्वती नदी कहाँ से आती है? सीहोर मध्य प्रदेश से आती है। करियाहट के पास छतरपुरा गांव में राजस्थान में एंटर कर रही है। उसके बाद बारां में बह रही है, फिर कोटा में जा रही है। कोटा में ये पालिया गांव में किसमें मिल जाती है? आपके चंबल नदी में मिल रही है। इसकी सहायक नदियों की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों अंधेरी, रेतरी, लाहाशी, बैथली, कूल और विलास, ये इसकी कुछ सहायक नदियां हैं। इन पर छोटी परियोजनाएं चल रही हैं, लघु सिंचाई परियोजना और मध्यम सिंचाई परियोजनाओं में से चल रही हैं। लाहासी तो एक फेमस सिंचाई परियोजना है मध्यम सिंचाई परियोजनाओं में, ठीक है। कई बार परीक्षाओं में पूछा भी गया है लाहासी कहाँ पे कहाँ है? बारां में, ठीक है। तो पार्वती नदी जो है कहाँ पे बहती है? बारां में। लेकिन दोस्तों याद रखना एक पार्वती नदी और भी है जो आपके करौली व धौलपुर में बहती है और गंभीर नदी में मिल जाती है, ठीक है। करौली और धौलपुर में बहती हुई कहाँ चली जाती है? गंभीर नदी में मिल जाती है। और गंभीर नदी उसका जल कहाँ ले जाती है? यमुना नदी में जाती है। वो पार्वती दोस्तों अलग है, ठीक है, उसको ध्यान रखना। और उसी पर पार्वती बांध परियोजना भी चलती है, इस पर नहीं चलती वो पार्वती बांध परियोजना, वो अलग है, उसको हम गंभीर नदी के साथ आपको बताएंगे। तो पार्वती नदी क्लियर है आपकी। इसके बाद हम जो नेक्स्ट नदी इसमें पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे ब्राह्मणी।
तो दोस्तों जो ब्राह्मणी या बामनी नदी है, इसी को बामनी भी बोलते हैं दोस्तों, ध्यान रखना, बामनी या ब्राह्मणी। ये नदी दोस्तों जो चित्तौड़ का दूसरा खंड है, उस दूसरे खंड में हरिपुरा गांव की पहाड़ियों से निकलती है, ठीक है। चित्तौड़गढ़ का जो दूसरा खंड है इससे निकलती है, और इससे निकलने के बाद ये सीधे ही भैंसरोडगढ़ के पास किसमें मिल जाती है दोस्तों? चंबल में मिल जाती है। यानी कि इन दोनों नदियों के किनारे, चंबल और बामनी या ब्राह्मणी नदियों के किनारे भैंसरोडगढ़ का किला बना हुआ है। तो ध्यान दें कि जो ब्राह्मणी नदी है, ये ब्राह्मणी नदी हरिपुरा गांव चित्तौड़गढ़ से निकलती है और भैंसरोडगढ़ के पास किसमें मिल जाती है? चंबल में मिल जाती है। नेक्स्ट है कुन्नू नदी। तो दोस्तों जो कुन्नू नदी है ये भी आपके मध्य प्रदेश से ही निकलती है, और मध्य प्रदेश में कहाँ से निकल रही है? गुना। गुना जो जगह है आपने सुना होगा को, गुना मध्य प्रदेश से निकल के और फिर ये राजस्थान में एंटर करेगी मुशेरी से। मुशेरी कहाँ पे है दोस्तों? बारह, ठीक है, यहाँ से राजस्थान में एंटर करेगी और उसके बाद ये राजस्थान के बारह में बहती हुई फिर ये मध्य प्रदेश में दोबारा लौट जाएगी, ठीक है। तो यानी कि मध्य प्रदेश में दो बार, राजस्थान में एक बार, मतलब राजस्थान को विभाजित करती है एक तरह से, ऐसे मान लो बारह में से निकल के, तो बारह से निकलेगी फिर मध्य राजस्थान सॉरी मध्य प्रदेश में जाएगी, और मध्य प्रदेश में जाने के बाद एक करौली की सीमा पर किसमें मिल जाती है? चंबल में, ठीक है। कौन सी नदी है दोस्तों? कुन्नू। ये भी आपके चंबल की सहायक है। और इस कुन्नू नदी में जो है, कुन्नू नदी, इसमें कुछ दो सहायक हैं इसकी, एक कराल और एक रेमफी, ये दोनों नदियां भी इसी में करती हैं कुन्नू में, ठीक है। कराल और रेमफी नदियां, ये दोनों कहाँ से निकलती है? मध्य प्रदेश, हाँ सॉरी कराल, एक कुराल और है दोस्तों, ध्यान रखना, वो कुराल नदी अलग है। वो कुराल नदी कहाँ से निकलती है? तो कुराल नदी यहाँ से निकलती है ऊपर माल के पठार से, ध्यान रखना, और ऊपर माल के पठार से निकल के किस में मिल जाती है? चंबल में मिल जाती है। क्लियर है? ठीक है। तो जो कुराल है ये कहाँ से निकलती है? ऊपर माल से, और बूंदी में बहती हुई किस में चली जाती है? ठीक है, कुराल में, सॉरी चंबल में। अब जो हम बात कर रहे हैं दोस्तों वो मेज नदी की कर रहे हैं। मेज नदी भीलवाड़ा से निकलती है और भीलवाड़ा से निकलती है और लाखेरी गांव में, लाखेरी गांव क्या कह सकते हैं इसको हम, एक उपखंड है ये लाखेरी बूंदी में, ठीक है। तो यहाँ लाखेरी बूंदी में जाकर के किसमें मिल जाती है? ये चंबल नदी में मिल जाती है। लेकिन मेज नदी में एक सहायक नदी मिलती है इसकी, जो है मांगली, और इस मांगली पर राजस्थान का सबसे खूबसूरत जलप्रपात है, वाटरफॉल है, जिसका नाम है भीमलत, जो सबसे सुंदर है। कहाँ पे दोस्तों? ये बूंदी में, ध्यान रखना। भीमलत जलप्रपात कहाँ पे है? बूंदी में पड़ता है, जो मांगली नदी पर है, और इस राजस्थान का सबसे खूबसूरत जलप्रपात है, ध्यान रखना, ठीक है। जो मांगली किसकी सहायक है? मेज की। मेज कहाँ से निकलती है? भीलवाड़ा से। लाखेरी बूंदी में किसमें मिल जाती है? चंबल में। क्लियर है। इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों आहू नदी की। आहू नदी जो है ये सुसनेर जगह से निकलती है मध्य प्रदेश से, और सुसनेर मध्य प्रदेश से निकलने के बाद दोस्तों ये आपके नंदपुर गांव में राजस्थान में प्रवेश करती है। ये गांव है नंदपुर, ठीक है, झालावाड़ में। कहाँ पड़ता है ये? झालावाड़ में। यहाँ से प्रवेश करेगी, यहाँ से बहने के बाद ये आगे चलेगी और गागरोन में जाकर, गागरोन जो है वहाँ पे जाकर किस में मिल जाती है? कालीसिंध में। तो आहू किसकी सहायक नदी है? कालीसिंध नदी की सहायक नदी है। क्लियर है दोस्तों यहाँ तक आपका। इसके बाद जो हम नेक्स्ट बात करेंगे तो आलनिया नदी की हम बात कर रहे हैं। आलनिया जो नदी है दोस्तों ये आपके मुकुंदवाड़ा की जो पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, कहाँ पे पड़ती हैं? कोटा और झालावाड़ के सीमावर्ती क्षेत्र में। लेकिन ये जो निकलती है कोटा डिस्ट्रिक्ट से ही निकलती है, मुकुंदवाड़ा की पहाड़ियों से। और यहाँ से निकलने के बाद ये जो मुकुंदरा की पहाड़ियाँ हैं इनमें बहती हुई, मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य में बहती हुई और निकल के सीधे नोटाना गांव है एक कोटा में, इस नोटाना गांव में किसमें मिल जाती है? चंबल में। दोस्तों जो आलनिया नदी है इस पर आलनिया परियोजना चलती है। एक चीज़ याद रखें, जो चंबल की जितनी भी सहायक नदी हैं उन पर, उनमें जो ज़्यादातर नदियां हैं उन पर परियोजना चल रही है। जब सिंचाई परियोजना मैं पढ़ाऊंगा तो आपको इन नदियों को याद रखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इन नदियों पर सिंचाई परियोजना चल रही है। तो आलनिया परियोजना कहाँ पर है? कोटा में, ठीक है। एक मैंने आपको छापी बताई थी, छापी कहाँ पे है, ठीक है, और एक बैंथली, बैंथली भी बताई थी, बैंथली भी है। तो ये आपके इन, और कालीसिंध भी बताई थी मैंने आपको, ठीक है। तो ये इन पर सब पर जो है छोटी छोटी सिंचाई परियोजनाएं चल रही हैं, उन परियोजनाओं को हम आगे क्लियर करेंगे। तो दोस्तों आज की जो हम वीडियो पढ़ रहे हैं उसमें केवल चंबल की सहायक नदियों में एक बनास को यदि छोड़ दें तो बाकी जो सभी नदियां हैं वो मैंने यहाँ पे क्लियर कराई हैं, क्योंकि बनास एक बड़ी नदी है और इसकी भी बहुत सारी सहायक नदियां हैं, तो इसके लिए एक हम अलग वीडियो तैयार करेंगे बनास के लिए। तो याद रखना दोस्तों, बनास नदी हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। इस वीडियो में हमने क्या क्या पढ़ा है, तो इस वीडियो में जो हमने पढ़ा है एक बार उसको हम रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। हमने पढ़ा है कि चंबल की सहायक नदियां कौन-कौन सी हैं और वो कहाँ-कहाँ पर मिलती हैं। तो दोबारा एक बार देख लीजिए। आहू नदी सुसनेर मध्य प्रदेश से निकलती है और नंदपुर गांव से झालावाड़ में प्रवेश करेगी, फिर आपके कालीसिंध में मिल जाएगी गागरोन में। उसके बाद कालीसिंध नदी की बात कर लें तो कालीसिंध नदी कहाँ से निकलती है? आपके देवास मध्य प्रदेश से निकलती है और वहाँ से निकलने के बाद ये सीधे कहाँ चली जाती है? गागरोन में, इसमें मिल जाती है आहू में। उसके बाद आगे चलती है परवन नदी, इसमें मिल जाती है कहाँ पर? पलायता गांव बारां में, और फिर बारां में और कोटा में बहती हुई नानेरा में जाकर के कहाँ चली जाती है ये? चंबल में, ठीक है। पार्वती की इसी तरह बात करें तो पार्वती सीहोर मध्य प्रदेश से निकलती है, फिर बारां में एंटर करती है, बारां में एंटर करने के बाद कहाँ चली जाती है? पालिया गांव, जो कोटा और सवाई माधोपुर की सीमा पर है, इसमें कहाँ मिल जाएगी? चंबल नदी में। इसी तरह कुन्नू की बात करें, जो कुन्नू नदी है ये गुना मध्य प्रदेश से निकलती है और इसके बाद राजस्थान में प्रवेश करेगी। और राजस्थान में सबसे पहले कहाँ प्रवेश करती है दोस्तों? तो मुशेरी गांव बारां में, और वहाँ से निकलने के बाद ये फिर दोबारा मध्य प्रदेश में जाती है और करौली की सीमा पर चंबल में मिल जाती है कुन्नू, ठीक है। इसी तरह परवन की बात करें तो परवन दो नदियों की संयुक्त धारा है, घोड़ा पछाड़ और अजनार। तो जो दोनों नदियां मिलकर के परवन का निर्माण करती हैं, कहाँ से निकलती है? मध्य प्रदेश के विंध्याचल से ही निकलती है। और उसके बाद ये पलायता गांव जो बारां में पड़ता है, यहाँ पे किस में मिल जाती है? काली सिंध में। राजस्थान में कहाँ से प्रवेश करती है परवन? तो करियाहट के पास छतरपुरा गांव से प्रवेश करेगी, ठीक है। इसी तरह इधर बात करें तो बामनी जो नदी है ये हरिपुरा गांव चित्तौड़गढ़ से निकलती है और भैंसरोडगढ़ किले के पास किसमें मिल जाती है? चंबल में। इसी तरह कुराल नदी ऊपरमाल के पठार से निकलती है और ऊपरमाल के पठार से निकलने के बाद ये आपके बूंदी में बहती हुई किसमें चली जाती है? चंबल में मिल जाती है। इसी तरह मेज नदी की बात करें तो मेज नदी भीलवाड़ा से निकलती है, ये भी ऊपरमाल के पास से ही निकलती है, ऊपर वाला के ऊपरमाल पठार के उत्तरी क्षेत्र से निकलती है, ध्यान रखना, ठीक है। तो मेज यहाँ से निकलती है और इसमें एक सहायक नदी मिलती है मांगली। मांगली नदी पर एक सुंदर जलप्रपात है भीमलत, मैंने आपको बताया था, और ये मांगली बूंदी में इसमें मिल जाती है। तो बूंदी में बहती हुई मेज नदी आपके कहाँ चली जाती है? सीधे ही लाखेरी गांव में किसमें मिल जाती है? चंबल में मिल जाती है, ठीक है। इसके अलावा एक बनास है और वो बनास कहाँ मिलती है? इसमें बनास इसमें सवाई माधोपुर में आपके रामेश्वरम नामक स्थान पर किसमें मिलती है? आपके चंबल में मिलती है, ठीक है। तो बनास नदी को हम अगली वीडियो में पढ़ रहे हैं। दोस्तों आपको हमारी वीडियोज़ कैसी लग रही हैं हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारी वीडियोज़ में कोई समस्या आ रही है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से सूचित करें, ठीक है। दूसरा, यदि आपको इन वीडियोज़ से संबंधित स्टडी मटेरियल चाहिए जो मैं आपको पढ़ाए जा रहा हूँ, उनका स्टडी मटेरियल आपको अगर चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है जो मेरे टेलीग्राम चैनल का है, वहाँ पर आपको ये सारे जो है पीडीएफ्स के रूप में मिल जाएंगे, ठीक है दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, ठीक है। धन्यवाद भाई।